रिसेंटली इंस्टाग्राम रील पे फोर फोटोज वाली रील वीडियो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड पे है, ठीक है? और ये देखने में भी बहुत ही बढ़िया लगती है, देखने में भी बढ़िया लगता है, ट्रेंड पे भी है, तो यार इसका ट्यूटोरियल तो बनता है। ओके, तो आज की वीडियो हम ये जानने वाले आखिर हम कैसे फोर फोटोज वाला जो वीडियो है उसे क्रिएट कर सकते हैं vn editor के अंदर, वो भी बहुत ही सिंपल सा स्टेप में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना एंड अब अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसे कि मैंने बोला हम ये एडिटिंग करने वाले vn editor में, तो सिंपली से vn editor को ओपन कर लेते। ओपन करने के बाद यार फ्री का एप्लीकेशन है तो एक ऐड दिखा दिया, कोई बात नहीं, स्किप कर देंगे, ठीक है। स्किप करने के बाद हमें यहाँ पे एक प्रोजेक्ट बनाना होगा, ठीक है। तो प्लस वाले बटन के ऊपर टैप कर लेते, देन न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर लेते। उसके बाद हमें यहाँ पे फोटोज़ ऐड करना होगा, तो फोटो वाले सेक्शन में जाएंगे, देन उसके बाद हम यहाँ पे फोटोज़ ऐड कर सकेंगे, ठीक है। बट देखो जब आप फोटोज़ ऐड कर रहे हो ना, तो वहाँ पे आप एक ध्यान देना कि आप जो फोटोज यूज़ करोगे, चार जो फोटो जो फर्स्ट स्लाइड में होगे वो चारों फोटो एक क्लॉथ का हो तो ज़्यादा बढ़िया हो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने चारों फोटो जो है वो लगभग एक क्लॉथ का ही था, तो ये सारे फोटोज़ को मैं भी यूज़ करूँगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप भी आठ फोटोज़ को क्लिक कर लेना, ठीक है। चार फोटो एक क्लॉथ के साथ, चार फोटो दूसरे क्लॉथ के साथ, तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो इस वाले फोटो को मैं सेलेक्ट करता हूँ एंड ऐड के ऊपर क्लिक करता हूँ, तो ये हमारी फोटो यहाँ पे ऐड हो चुकी। अब उसके बाद रेशियो को हमें चेंज करना होगा, सो ओरिजिनल के ऊपर क्लिक करके नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि रील वीडियो के लिए यही हमारी रेशियो होती है। अब उसके बाद अपने फोटो के ऊपर हमें टैप करना होगा एंड इसका साइज को छोटा करके इसे कॉर्नर में फिक्स करना है। एंड हाँ, इसका भी रेशियो हमें चेंज करना होगा, तो क्रॉप के ऊपर जाएंगे एंड उसके बाद नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट करके थोड़ा एडजस्ट करके डन करेंगे और एक कॉर्नर में इसे आप कहीं पे भी फिक्स कर देना, ठीक है। कोई सा भी साइड में आप फिक्स कर सकते हो। देन उसके बाद इसका साइज को इंक्रीज करना है या फिर यू बोलो ड्यूरेशन को इंक्रीज करना होगा, जितना टाइम तक मीन्स म्यूजिक होगा तो म्यूजिक ऐड कर लेंगे, उससे हमें पता चल जाएगा कितना दूर तक हमें यूज़ करना है। बट लास्ट में ये एक ब्लैक चीज़ रहता है, ब्लैक चीज़ नहीं रहता है, वो एक आउटरो टाइप का होता है, ठीक है। तो उसे हम रिमूव कर देंगे। अब हमें यहाँ पे म्यूजिक ऐड करना है, तो म्यूजिक ऐड करने के लिए सिंपली सा म्यूजिक वाले बटन के ऊपर टैप कर दे, देन म्यूजिक के ऊपर क्लिक करते और जो हमारी म्यूजिक है उसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। और हाँ, इसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में म्यूजिक का, तो आप वहाँ से इसे गेन कर सकते हो, ठीक है। तो अपने म्यूजिक को सिंपली से सेलेक्ट किया, देन उसके बाद डन के ऊपर क्लिक करेंगे एंड म्यूजिक ऐड हो चुका। अब उसके बाद अपनी फ़ोटो को म्यूजिक के अकॉर्डिंग जस्ट एडजस्ट कर देंगे, तो यहाँ पे मैं इसे एडजस्ट कर देता हूँ म्यूजिक के अकॉर्डिंग। देन उसके बाद म्यूजिक में हमें बीट मार्किंग करना होगा, ठीक है। तो म्यूजिक के ऊपर क्लिक करते, बीट्स के ऊपर क्लिक करते, देन उसके बाद यहाँ पे हमें काफ़ी सारे बीट्स सुनाई देंगे। जैसे ही इसे हम प्ले करेंगे तो इसमें जो भी बीट्स, जहाँ पे भी आपको बीट्स सुनाई दें वहाँ पे सिंपली से इसके ऊपर टैप कर देना, तो बीट मार्किंग हो जाएगा, ठीक है। इसमें काफ़ी सारे बीट्स हैं, तो उन सारे बीट्स को मैं सुन के फटाफट यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ अपनी वीडियो को थोड़ा सा फास्ट करके।
Okay, मैंने यहाँ पे बीट मार्किंग कंप्लीट कर लिया। अगर आप चाहो तो इसे थोड़ा सा आप देख सकते हो, जैसे कि स्टार्टिंग में यहाँ पे चार बीट्स हैं, ठीक है, और थोड़ा दूर जाके एक फिफ्थ बीट है। देन उसके बाद सिक्स बीट जो है वो हमारा 3.5 सेकेंड से स्टार्ट होता है, फिर यहाँ पे चार और एक पाँच, मीन्स टोटल इसमें दस बीट हैं। आप अगर चाहो तो यहाँ पे टाइमिंग को भी देख सकते हो, स्क्रीनशॉट लेकर आप रख सकते हो, या फिर आप जब प्ले करोगे तो आपको ऑटोमेटिकली समझ आ जाएगा कि कहाँ पे बीट है, ठीक है, तो आप आराम से ऐड कर पाओगे। देन उसके बाद डन करना है। ओके, अब उसके बाद ना यहाँ पे ये जो हमारा फर्स्ट बीट है वहाँ पे तो हमें कुछ नहीं करना होगा, बट इस सेकेंड बीट के पास हमें आना है और सिंपली सा पीआईपी वाला मीन्स सेकंड फोटो को ऐड करना है। तो फोटो को ऐड करने के लिए थर्ड वाले बटन के ऊपर टैप कर देंगे, देन वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे, देन फोटोज वाले सेक्शन में जाएंगे और अपने सेकंड फ़ोटो को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे जो कि सेम क्लॉथ के साथ होगा, ठीक है, तो ज़्यादा बेटर लगता है, अच्छा लगता है, जैसे कि मैंने पहले ही बोल दिया। अब उसके बाद इसका भी जो रेशियो है उसे हमें क्रॉप करके नाइन इस टू सिक्सटीन करना होगा, तो नाइन इस टू सिक्सटीन कर लिया। देन इसका साइज को अच्छे तरीके से इस कॉर्नर में एडजस्ट कर लेंगे और इन दोनों का साइज को ना आप चाहो मीन्स अप्रॉक्स अगर सिमिलर रहे तो ज़्यादा बढ़िया लगेगी, तो इसलिए कोशिश करना कि ये सेम हो जाए। ओके, तो जैसे कि देख सकते हो ये अभी सही तरीके से हो चुका है, तो इस तरीके से कर लेना होगा। Means second photo second beat के पास हमें ऐड करना होगा। देन उसके बाद जो थर्ड फोटो होगा वो हमें थर्ड बीट के पास ऐड करना है। तो फोटो ऐड करने का सेम प्रोसेस होगा, पीआईपी के ऊपर क्लिक करेंगे, वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे, देन फोटोज़ के ऊपर जाएंगे और नेक्स्ट वाली फोटो को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। फिर से फोटो हमने सेलेक्ट किया तो रेशियो हमें चेंज करना होगा, सो क्रॉप के ऊपर जाके nine is to sixteen and done कर देंगे। तो फिर से हमारे यहाँ पे क्रॉप हो चुका एंड अगेन इसका जो साइज होगा उसे थोड़ा सा इंक्रीज करके इस वाले कॉर्नर में इस बार इसे हम फिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। ओके, देन उसके बाद जो हमारा फोर्थ बीट है, फोर्थ बीट के पास जाके पीआईपी के ऊपर क्लिक करेंगे, वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे और अपनी फोर्थ वाली फ़ोटोज़ को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। देन उसके बाद क्रॉप के ऊपर जाके nine is to sixteen and done करेंगे। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो स्टेप में हमें बहुत कुछ नहीं करना है, मीन्स बहुत हार्ड एडिटिंग नहीं है, बट स्टेप थोड़े से ज़्यादा है। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पे आपको अपनी फ़ोटोज़ को ऐड कर लेना होगा एंड देख लेना कि कौन सा फोटो कहाँ रखने पे बेटर लगेगा। जैसे कि अगर मैं इस वाले फ़ोटो को नीचे करूँ एंड इस वाले फ़ोटो को ऊपर में रखूँ तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, कॉम्बिनेशन थोड़ा अच्छा लग रहा है। ओके, तो इस तरीके से एडजस्ट कर लेना होगा आपको अपनी सारी फ़ोटोज़ को। एंड जब आपकी सारी फ़ोटोज़ यहाँ पे एडजस्ट हो जाए तो इन सभी फ़ोटो को ना अपने फिफ्थ वाले बीट के पास आके, ओके, अपने फिफ्थ वाले बीट के पास आके स्प्लिट करना होगा। तो स्प्लिट के ऊपर क्लिक करते सारे फ़ोटोज़ को स्प्लिट कर देना होगा। ओके, तो इन सारे फ़ोटोज़ को मैंने स्प्लिट कर दिया। अब उसके बाद इन सारे फ़ोटोज़ को हमें ब्लैक कलर में कन्वर्ट करना है। तो करने के लिए सिंपली सा फिल्टर के ऊपर जाएंगे, एडजस्ट के ऊपर जाएंगे एंड यहाँ से सेचुरेशन को कम कर देंगे और ब्राइटनेस को भी थोड़ा सा कम करके कॉन्ट्रास्ट को इंक्रीज कर देंगे। ओके एंड उसके बाद डन करेंगे। देन उसके बाद सेकंड वाले फोटो पे भी सेम काम करेंगे, फिल्टर के ऊपर जाके, एडजस्ट के ऊपर जाके सेचुरेशन को जीरो एंड ब्राइटनेस को थोड़ा सा कम और कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे, देन डन करेंगे। अगेन थर्ड वाले फोटो के ऊपर भी सेम काम हमें करना होगा, तो थर्ड एंड फोर्थ दोनों फोटोज़ के ऊपर हमें सेम काम करना है। सो मैं थोड़ा सा यहाँ पे वीडियो को फास्ट कर लेता हूँ एंड इसे कंप्लीट कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ देख सकते हो हमने सारे चारों के चारों फोटोज़ में ये ब्लैक कलर को अप्लाई कर दिया। अब उसके बाद एक छोटा सा एडिटिंग आपको और करना होगा। स्टार्टिंग में ये जो ट्रांजिशन का बटन देखने को मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करके जस्ट सिंपली से यहाँ से ब्लैक को सेलेक्ट करके इसका ड्यूरेशन आप 0.2 सेकेंड रख देना एंड डन कर देना। वैसे थ्री रह गया है ना, तो मैं इसे टू कर लेता हूँ। अब ये ठीक है। और यहाँ देख सकते हो स्टार्टिंग वाला पार्ट हमारे कंप्लीट हो चुका है, मीन्स एक फोटोज़ के साथ जो हमें करना है तो वो हमने कर लिया। अब उसके बाद ये फर्स्ट वाले बीट कंप्लीट हो गया, पांचों बीट कंप्लीट हो गए, जहाँ से आपका सिक्स्थ बीट आता है, ठीक है, यहाँ पे आना होगा एंड अपने सारे फोटोज़ को यहाँ से स्प्लिट करके डिलीट कर देना होगा इसका नेक्स्ट वाला पार्ट। ओके, क्योंकि यहाँ पे हमारा सेकेंड सेट ऑफ जो फोटोज़ होंगे उन्हें रखना है, तो यहाँ पे आएंगे और सभी फोटोज़ को स्प्लिट कर देंगे। तो स्प्लिट कर दिया हमने। अब इसे लास्ट वाले को आप डिलीट मत करना, हाँ, डिलीट करने के बाद फिर से आपको ये सारा काम करना हो तो डिलीट मत करना, रिप्लेस के ऊपर क्लिक करके अपना जो सेकंड सेट का फोटोज़ है उन्हें रिप्लेस कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे फोटो आ गया। अब उसके बाद फिर से इसका क्रॉप के ऊपर जाके नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट करके अपने फ़ोटो को थोड़ा अच्छे से सेलेक्ट करके डन करेंगे और अगेन अपने फ़ोटो के ऊपर टैप करके इसे अच्छा से यहाँ एडजस्ट कर देंगे, ठीक है। देन फिर नेक्स्ट वाली बीट के पास से जाके पीआईपी के ऊपर क्लिक करके अपनी फिर से सेकंड वाली फोटो को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो देखो यार स्टेप बिल्कुल सेम है, जैसे कि हमने स्टार्टिंग में किया था वही सारे स्टेप हमें यहाँ पे भी करना है। तो मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके यहाँ पे जो चार फोटोज होते हैं उन सारे चार फोटोज़ को ऐड कर लेता हूँ। ओके, सो सारे फोटोज़ हमारे यहाँ पे ऐड हो चुके हैं एंड फिर से वही काम करेंगे, जो लास्ट वाला बीट होगा वहाँ पे आएंगे एंड इन सभी को हम स्प्लिट करेंगे। स्प्लिट करने के बाद जैसे हमने उस वाले सारे फोटोज़ को ब्लैक किया था उसी तरीके से सिमिलरली हम इन सभी फोटोज़ को ब्लैक करेंगे। तो क्या स्टेप था, बहुत सिंपल था, फोटो के ऊपर टैप करके फिल्टर के ऊपर जाना था, एडजस्ट के ऊपर जाना था एंड सेचुरेशन को जीरो सॉरी माइनस में हंड्रेड और ब्राइटनेस को कम करके जस्ट कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा इंक्रीज करके डन करना था, ठीक है। तो ये काम मैं सारे चारों फोटोज़ में फटाफट कर लेता हूँ। सारे फोटोज़ ब्लैक एंड वाइट में कन्वर्ट हो चुके हैं एंड हमारी वीडियो ही बन गई। बट वीडियो में आप एक चीज़ नोटिस कर पा रहे होगे, जैसे कि इन सारे वीडियोज़ को मैं प्ले करके दिखाऊं तो यार इनमें देख पा रहे हो फोटोज़ मीन्स सही तरीके से नहीं आ रहे। जैसे कि ये फर्स्ट फोटो यहाँ आया तो सेकंड हमारा यहाँ आना चाहिए था, थर्ड यहाँ, यहाँ फोर्थ आना चाहिए था। तो इसमें आखिर हमने गलती क्या की है? ये वाला तो ऑलमोस्ट सही है कि ऊपर से स्टार्ट हुआ नीचे से ऊपर जा रहा है, ठीक है। बट जब हमारा ये सेकेंड वाला आता है तो ऊपर से स्टार्ट हुआ फिर यहाँ आया फिर यहाँ आया फिर यहाँ गया, मीन्स एक पैटर्न फॉलो नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो इसका रीज़न ये होता है ना कि हम जो फोटोज़ अब ऐड करते हैं वो कुछ अलग तरीके से करते हैं। जैसे कि फर्स्ट हम यहाँ पे फ़ोटो ऐड करते हैं, सेकंड यहाँ हमने ऐड किया फ़ोटो, देन उसके बाद थर्ड फोटो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, तो थर्ड फोटो को वहाँ हमें नहीं ऐड करना होगा, उसे नीचे में ऐड करके इसे ऊपर कर देंगे।
ओके, तो उसके बाद आप यहाँ पे देख पाओगे हमारा पैटर्न सही तरीके से हो जा रहा है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम मे भी आपके साथ भी आ सकता था, तो इसलिए मैंने सोचा कि इसके बारे में भी बता दिया जाए यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से आप पैटर्न को भी यहाँ पे कर सकते हो और उसके बाद आप देख ही सकते हो कि हमारी जो वीडियो है वो परफेक्टली बन के रेडी हो चुकी है। अब सिंपली से एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर टैप करके यहाँ से क्वालिटी को आप अच्छा से सेलेक्ट कर लेना एंड उसके बाद एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर टैप करके एक्सपोर्ट कर लेना। ओके, सो आई होप आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा एंड बहुत ही ईजी है यार, ठीक है। थोड़ा सा टाइम लगता है इसमें ज़्यादा बट ईजी है, हर एक स्टेप बहुत ही ईजी था, ठीक है। तो इस तरीके से ये वीडियो को बनाया जाता है। I hope आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।